हेलो फ्रेंड्स, अक्सर जब भी मेकप को अपलाई करने की बात आती है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है फाउंडेशन जी हाँ, फाउंडेशन एक ऐसी चीज है जिसे फेस पर लगाते के साथ ही ग्लो एकदम से आ जाता है लिकिन कि आप जानते हैं कि फाउंडेशन को सही तरीके से लगाने के भी कई तरीके होते हैं आईए जानते हैं उन सारे तरीकों के बारे में जिसके द्वारा आप अप्लाई कर सकती हैं क्योंकि यह है आपकी ऑईली स्किन के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है दिन खतल होने के साथ साथ आपके चहरे से निकलने वाले तेल को यह अच्छे तरीके से सोख लेता है और आपके फांडेशन को चमकीला नहीं बनाता है इसलिए अगर आपकी स्क अपने फेस पर पांच मिट के लिए मसाज करें मसाज करने के बाद पांच मिट का बेट करें और उसके बाद फांडेशन को अप्लाई करें ऐसा करने से आपकी स्किन सुपर सॉफ्ट हो जाएगी और मेकप भी बहुत देर तक टिका रहेगा पॉइंट नमबर थ्री कई लड़किया जब भी फांडेशन कर स्टमार करती है तो वो केवल हाथ के ऊपर क्रीम की तरह फांडेशन को लेती है हाथ से मसलती है और वैसे ही अपने फेस पर अप्लाई कर लेती है जो कि बिल्कुर घरत तरीका है फांडेशन को अगर चेहरे पर लगाना है तो उसे डॉट्स के तरह अपने पूरे फेस पर कवर कर लीजे और इसके बाद उसे फैलाने के लिए स्पोंज का प्रियोग करी ऐसा करने से अच्छे तरीके से पूरा फांडेशन एविल लिए आपकी पूरे फेस पर लग जाता है और काफी अच्छे फिनि इसे आपको रगर रगड के अपने आखों के नीचे लगाने की ज़रत नहीं है हलके हातों से आप कंसीलर को अपने आखों के नीचे लगा सकती है या पिर उस एरी पर लगा सकती है जहां पर ज्यादा दाग धब्बे होते हैं तो दोस्तों ये है कुछ आसान से टिप्स फांडेशन लगाते समय जो आपको ध्यान रखनी है इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूज को हमाई साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्ज से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेयर औ झाल